हेलो स्टूडेंट्स, जय श्री स्वामीनारायण। आपकी सबकी की परीक्षा की तैयारी अच्छी तरह से होती होगी। इस आशा के साथ आज हम वीडियो द्वारा व्याकरण विभाग सीखने वाले हैं, जो आपके एग्ज़ाम में प्रश्न नंबर तीन में व्याकरण विभाग में कुछ खाली जगह आने वाली है धातु के हिसाब से और कारक विभक्ति के रूप में, और वो टोटल मार्क्स हो गए दस मार्क्स। तो आज हम वीडियो में यह व्याकरण के विभाग द्वारा भानु, साधु और हस और पठ धातु के खाली जगह किस तरह से भरनी है वो भी सीखेंगे और उसके टेबल की भी हम याद करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं आज का व्याकरण विभाग का वीडियो द्वारा समझौती। सबसे पहले हम भानु का कारक विभक्ति में एक वचन, द्विवचन और बहुवचन के टेबल देखेंगे। विभक्ति भानु एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में प्रथमा विभक्ति भानुः, भानु, भानवः। यहाँ पे हम देखेंगे तो भानु जो है वो एक वचन में उ कारांत में जो है वो छोटा उ है, भानुः और विसर्ग है। द्विवचन में नु की मात्रा बड़ी उ है, नु में बड़ी उ की मात्रा है, यानी कि भानु, भानवः, भानु, भानु, भानवः प्रथमा। द्वितीया भानु, भानु, भानुन। यहाँ पे भानु एक वचन में म हलंत है और भानु जो एक वचन द्विवचन प्रथमा में है, उसी तरह से द्विवचन द्वितीया में भी भानु ही उकारांत बड़ा उ आएगा और फिर बहुवचन में भानुन। तृतीया विभक्ति भानुना, भानुभ्याम, भानुभिः। चतुर्थी भानवे, भानुभ्याम, भानुभ्यः। पंचमी भानोः, भानुभ्याम, भानुभ्यः। षष्ठी भानोः, भान्वोः, भानूनां। सप्तमी भानौ, भान्वोः, भानुषु। संबोधन हे भानो, हे भानु, हे भानवः। यहाँ पे फिर से एक बार हम इसको रीड करते हैं। भानुः, भानु, भानवः प्रथमा। भानु, भानु, भानुन द्वितीया। भानुना, भानुभ्याम, भानुभिः तृतीया। भानवे, भानुभ्याम, भानुभ्यः चतुर्थी। भानोः, भानुभ्याम, भानुभ्यः पंचमी। भानोः, भान्वोः, भानूनां षष्ठी। भानौ, भान्वोः, भानुषु सप्तमी। हे भानु, हे भानु, हे भानवः संबोधन। अब यहाँ पे हम देखेंगे तो एक वचन में पूरी लाइन में देखेंगे तो पंचमी और षष्ठी में सेम शब्द आते हैं, भानो हो भानो हो। उसी तरह से द्विवचन में हम देखें तो, तो प्रथमा द्वितीय में भानु, फिर तृतीया, चतुर्थी, पंचमी में भानुभ्याम, षष्ठी, सप्तमी में भानो हो तो इस तरह से भी आप याद रख सकते हो। फिर जब बहुवचन में है तो भान्वः, भानुनु, भानुभिः, फिर भानुभ्यः भानुभ्यः चतुर्थी और पंचमी में सर, सेम आ रहे हैं। फिर भानुनाम, भानुसु, हे भान्वः। तो इस तरह से अगर आप वचन के अनुसार टेबल को आप याद रखोगे तो खाली जगह आप आसानी से भर पाओगे। अब हम दूसरी, दूसरा कारक विभक्ति का टेबल देखते हैं, जो है साधु का। साधु के रूप भी भानु के रूप तरह ही होगा, यानी कि उकारांत का विभक्ति का कारक जो साधु का है, भानु का है, ऐसे ही साधु का भी बनेगा। साधु के रूप विभक्ति एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में प्रथमा विभक्ति साधु साधु साधवः। देखो यहाँ पे भी भानु की तरह एक वचन में साधु में छोटा उ की मात्रा है और द्विवचन में बड़ी उ की मात्रा है। द्वितीया साधुम साधु साधुन, तृतीया साधुना साधुभ्याम साधुभिः, चतुर्थी साध्वे साधुभ्याम साधुभ्य, चतुर्थी पंचमी साधोः साधुभ्याम साधुभ्यः पंचमी, षष्ठी साधोः साधोः साधूनां षष्ठी, सप्तमी साधो साधोः साधुषु सप्तमी। संबोधन हे साधु हे साधुः हे साधवः। तो इस तरह से यहाँ पे भी भानु की तरह साधु का ही टेबल आपको याद रखना है, फिर वचन के अनुसार और विभक्ति के अनुसार। जो आप ये टेबल अच्छी तरह से याद रख पाओगे तो खाली जगह आप आसानी से भर पाओगे। उसके बाद हम जो टेंस हमने सीखे हैं वर्तमान काल और फिर भूतकाल लंग लकार। तो अब इस एग्ज़ाम में लंग लकार यानी कि पास्ट टेंस भूतकाल के प्रति लगाकर आपको धातु का परिवर्तन करना है, यानी कि धातु के रूप लिखने हैं। तो इस एग्ज़ाम में जो पास्ट टेंस आने वाले हैं भूतकाल के, उसको कहते हैं लंग लकार। पुरुष एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में प्रथम पुरुष में त, ताम, अन लगता है, मध्यम पुरुष में स, तम, त लगता है और उत्तम पुरुष में अम व म लगता है। तो यह टेबल को याद रखकर हम कोई भी धातु में यह जो प्रत्यय पीछे लगाएंगे तो हमें पास्ट टेंस का यानी कि भूतकाल का रूप बन मिल, मिलेगा। और साथ में भूतकाल में एक और भी नियम है कि जो धातु है उसके आगे पहले हम अ लगाते हैं और फिर पीछे हम ये जो प्रत्यय लगे लिखे हुए हैं त ताम अन स तम त अम व म, वो प्रत्यय लगाकर धातु को पास्ट टेंस का रूप दिया जाता है। तो इसके अनुसार अब हम दूसरे धातु को भी सीखेंगे। सबसे पहले हम हस धातु देखेंगे। एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में हस धातु हमें लंग लकार यानी कि पास्ट टेंस में लिखना है, इसलिए सबसे पहले धातु के आगे अ लगेगा, फिर उसके बाद त, ताम, अन, स, तम, त, अम व म लगेगा। तो प्रथम पुरुष में हस धातु में पहले अ लगाया, ह, अ, ह, स, त। अब यहाँ पे ह, स, त में त हलंत है, एक वचन में त हलंत आता है। और देखो मध्यम पुरुष में बहुवचन में भी अहसत है, लेकिन वहाँ पे जो त है वो पूरा है, यानी कि उसमें हलंत नहीं है। ये छोटी छोटी बात आपको याद रखनी है, कहाँ पे हलंत आता है और कौन से वचन में हलंत नहीं आता है। प्रथम पुरुष में एक वचन में अहसत, द्विवचन में अहसताम, बहुवचन में अहसन। अब अहसन में भी न हलंत है, अहसता में भी म हलंत है, यानी कि प्रथम पुरुष में तीनों वचन में अंत में जो शब्द आता है, अक्षर आता है, उस वो हलंत होगा, जैसे कि त हलंत, म हलंत और न हलंत। फिर मध्य पुरुष में अहसह, एक पूरे टेबल में आप देखोगे तो मध्यम पुरुष एक वचन में ही विसर्ग आया हुआ है, बाकी कहीं भी भी विसर्ग नहीं दिया गया है। अ हस ह, हस स के बाद दो जो बिंदी है उसको विसर्ग कहा जाता है। तो अहसह, अहसतम, अहसत। उत्तम पुरुष अहसम, अहसाव, अहसाम। यहाँ पे भी उत्तम पुरुष एक वचन में हम अहसम और बहुवचन में अहसाम है। यहाँ पे भी एक वचन में म हलंत है और बहुवचन में म पूरा है। तो ये कहाँ पे हलंत है, कौन से वचन में विसर्ग है, वो आपको जो याद रह जाएगा तो आप खाली जगह आसानी से भर पाओगे। अब उसके बाद हम दूसरी धातु देखते हैं, लंग लकार भूतकाल में तिष्ठ धातु। अब ये तिष्ठ धातु यानी कि खड़ा रहना, पुरुष में, प्रथम पुरुष में एक वचन, द्विवचन, बहुवचन में अतिष्ठत, अतिष्ठाताम, अतिष्ठन। मध्यम पुरुष अतिष्ठः, अतिष्ठतम, अतिष्ठत। उत्तम पुरुष अतिष्ठतम, अतिष्ठम, अतिष्ठाव, अतिष्ठाम। अब यहाँ पे जहाँ पे भी द्विवचन प्रथम पुरुष में ठा है, उत्तम पुरुष द्विवचन में भी ठा है, अतिष्ठाव, और उत्तम पुरुष बहुवचन में भी ठा है, बाकी कहीं भी भी ठ में आ की मात्रा नहीं है। इस तरह से जो आप याद रखोगे तो आप आसानी से याद रख पाओगे। अतिष्ठत, अतिष्ठताम, अतिष्ठन, अतिष्ठः, अतिष्ठतम, अतिष्ठत।
अतिष्ठम, अतिष्ठाव, अतिष्ठाम। यह टेबल आपको कंपलसरी इस तरह से ही याद रखना है। जो हमने प्रत्यय लगाया है वो प्रत्यय के हिसाब से, जैसे कि त, ताम, अन, सह, तम, त, अम, व, म। तो इस तरह से जो प्रत्यय लगाकर आगे अ लगाना है। कहाँ पे विसर्ग है? सिर्फ मध्यम पुरुष एक वचन में ही विसर्ग वाला शब्द है, बाकी कहीं पे भी विसर्ग वाला शब्द नहीं है। तो यह जो आप ध्यान रखोगे तो आप आसानी से, आपको ख्याल भी आएगा, समझ भी आएगा और आप उत्तर भी आसानी से लिख पाओगे। अब आप सोचोगे कि एग्जाम में किस तरह से पूछा जाएगा, तो चलो एक एग्जाम्पल भी मैं आपको देती हूँ कि एग्जाम्पल के जरिए आपको पता चलेगा कि एग्जाम में किस तरह से ये प्रश्न पूछा जाएगा। तो चलो एक हम एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पे है कच्छ धातु, गच्छ यानी कि जाना, पुरुष एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में जहाँ पे यहाँ पे जो खाली जगह दी गई है वह खाली जगह में सही उत्तर हमें लिखना होता है। जैसे कि प्रथम पुरुष में एक वचन में अगच्छत है तो द्विवचन में क्या आएगा? तो अगच्छताम, बहुवचन में अगच्छन। तो पहली खाली जगह में अगच्छताम, दूसरी खाली जगह में अगच्छन। उसी तरह से द्वितीय पुरुष यानी कि मध्यम पुरुष में हम यहाँ पे खाली जगह है दो, पहली एक वचन में, द्विवचन में और बहुवचन में अगच्छत लिया लिखा हुआ है। तो एक वचन में हमें याद था कि, कि द्वितीय एक वचन में विसर्ग वाला आता है, यानी कि यहाँ पे आएगा अगच्छ, उसके बाद अगच्छतम, अगच्छत। अब तृतीय यानी कि उत्तम पुरुष में खाली जगह अगच्छाव, फिर खाली जगह, तो एक वचन में आएगा अगच्छम, फिर अगच्छाव दिया गया है, उसके बाद आएगा अगच्छाम। तो यहाँ पे जो खाली जगह है उसमें हमें सही उत्तर लिखना बताना है। जैसे कि सही उत्तर लिखेंगे तो प्रथम यानी कि प्रथम पुरुष में अगच्छत, आगच्छताम, अगच्छन। फिर मध्यम पुरुष में अगच्छः, अगच्छतम, अगच्छत। तृतीय यानी कि उत्तम पुरुष में अगच्छम, अगच्छाव, अगच्छाम। तो जहाँ पे खाली जगह होगी, फिल इन the blanks होगी, वहाँ पे आपको खाली जगह भरनी है। जो आज हमने जितने Rivesion में किए हैं वो सभी आपको कंपलसरी करने हैं, जैसे कि साधु और भानु का टेबल और हस और तिष्ठ धातु का लंग लकार का प्रत्यय लगाना और टेबल को याद रखना। इसी तरह से ही भानु और तिष्ठ की भी खाली जगह इस तरह से ही आएगी। उसमें भी जो विभक्ति दी गई होगी यानी कि तृतीय और चतुर्थी विभक्ति, तो तृतीय और चतुर्थी विभक्ति के अनुरूप आपको खाली जगह भरनी होगी। तो इस तरह से आपको खाली जगह भरनी है। तो इस तरह से ही आप टेबल को याद भी करेंगे।
तो आशा है कि आपको यह वीडियो अच्छी तरह से समझ में आया होगा और घर पे भी आप इसका अभ्यास अच्छी तरह से कर पाओगे। आप सभी को मेरा जय श्री स्वामीनारायण और एग्ज़ाम के लिए बेस्ट ऑफ लक।